हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं कहानी सुनाने वाली हूँ देसी डैड और फिरंगी मोम। दोस्तों, ये कहानी एमी की है, जो लंदन की रहने वाली है। वो बहुत खूबसूरत है, उसके बाल गोल्डन कलर के हैं, उसकी आंखें नीली हैं और उसका रंग गोरा, इतना गोरा कि वो हल्की सी स्माइल भी करे तो उसका पूरा चेहरा लाल हो जाता है। उसकी ऊंचाई भी लगभग पाँच फुट पाँच इंच की होगी। वो अपने बॉयफ्रेंड जेम्स के साथ आज चर्च में शादी करने वाली है, इसीलिए वो लंदन के ही पार्लर में ब्राइडल ड्रेस पहनकर रेडी हो रही थी, क्योंकि उसके डैड यहाँ के बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। वो बहुत ही ज़्यादा लग्जरी लाइफ स्टाइल की आदी थी। वो रेडी होकर अपने साथ ही खड़े ब्राइड मैट के साथ वो वेडिंग वेन्यू की तरफ चली जाती है। वो वेडिंग एक चर्च में थी। एमी चर्च के पास पहुंची, पहुंचती है। वो अपनी वेडिंग के लिए बहुत एक्साइटेड थी। एमी कार से आती है, उसके पीछे उसके ब्राइड मेड भी उतरती है। तभी सामने से जेम्स आता है, उसके साथ ग्रूममेट भी थे। वो दोनों ही बहुत खुश थे। दोनों ही एक दूसरे का हाथ अपने हाथों में लिए चर्च की तरफ बढ़ाते हैं। चर्च में सभी उनके परिवार के सदस्य मौजूद थे। वो दोनों पापा के सामने खड़े होकर अपने आने वाली जिंदगी के हाँ कहने ही वाले थे। तब भी जुड़वा बच्चे वहां आते हैं और जोर से चिल्लाते हैं, ये शादी नहीं हो सकती है। सभी उन दोनों की बात सुनकर शौक हो जाते हैं। वो बच्चे भी फॉरेनर दिख रहे थे, उनके बाल भी गोल्डन और उनकी आंखें भी नीली थी। वो बिल्कुल एमी की कॉपी लग रहे थे। एमी को उन्हें देखकर एक अटैचमेंट फील होता है। वो प्यार से उनसे कहती है कि आप इस शादी में शामिल होना चाहते हैं बच्चों? बच्चे, हम हमारी मम्मी को वापस लेने आए हैं। सब उनकी बात सुनकर थोड़ा हैरान हो गए। एमी, आपकी मम्मी कौन है? वे बच्चे, आप ये सुनकर अब सभी शोक थे। एमी भी शोक थी। वो कुछ ना समझते हुए अपनी टूटी फूटी हिंदी में, क्या आपकी माँ मैं हूँ? वो बच्चे, हाँ मम्मा। जैसे ही वो बच्चे और कुछ आगे कहते, एमी के डैड आगे आकर, आप कौन हैं और मेरी बेटी की शादी रोकने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई और इस शादी को रोकने के लिए तुम्हें किसने भेजा है? वो बच्चे, किसी ने नहीं।
हम केवल मम्मी को वापस लेने आए हैं। एमी भी शौक थी। तभी अचानक कुछ गार्ड्स आते हैं। वो बच्चे उन्हें ऑर्डर देते हैं, हमारी मोम को संभाल कर हमारे साथ ले आओ। एमी कोई प्रतिक्रिया देती उससे पहले ही कुछ गार्ड्स वहाँ आकर एमी को पकड़कर अपने साथ ले जाने लगते हैं। तभी जेम्स और उसके डैड वहीं आ जाते हैं और अपने गार्ड्स को बुलाते हैं। वो बच्चे हंसते हुए उन लोगों के साथ पहले ही हमारे गार्ड्स गेम्स खेल चुके हैं, आप चाहो तो आपके साथ भी खेल सकते हैं। वो इतना कहकर एमी को अपने साथ अपनी कार में ले जाते हैं और कुछ टाइम बाद वो इंडिया के प्राइवेट जेट में थे। एमी इस बात से हैरान थी क्योंकि ना ही उसने पासपोर्ट लिया था और ना ही कोई टिकट, फिर भी वो किसी प्राइवेट जेट में थी जो इंडिया के लिए फ्लाई कर रहा था और वो बच्चे अपने लैपटॉप में काम कर रहे थे। एक बच्चा, मम्मी आप कुछ खाएंगी? एमी को भी अब तक भूख लग चुकी थी, इसलिए वो हाँ कह देती है क्योंकि उसे जो करना था वो इंडिया जाकर ही करना था। वो दोनों तो उसकी बात ही नहीं सुन रहे थे। तभी उन बच्चों ने कुछ इशारा किया। तभी एक एयर होस्टेस वहां आई और उसने उन लोगों को खाना सर्व किया। एमी शौक थी, वहां जो जो खाना सर्व किया था वो एमी की पसंद का था। वो उन बच्चों से पूछती है अपनी टूटी फूटी हिंदी में, आप दोनों को मेरी फेवरेट डिश के बारे में कैसे पता? वो बच्चे, क्योंकि हमारी मोम, क्योंकि आप हमारी मोम हैं और हमारी पसंद भी एक ही है। एमी, क्या तुम्हें भी यही खाना पसंद है? वो बच्चे, हाँ माँ। एमी थोड़ा गुस्से से, आपके डैड कौन हैं? वो बच्चे, वो आपके लिए सरप्राइज है। वो क्या ना, आज हमारे डैड की भी शादी है, इसीलिए हमारा वहां जल्दी पहुंचना ज्यादा जरूरी है। एमी गुस्से से, आपके डैड भी शादी कर रहे हैं और आपने एक शक के बिना पर मेरी शादी कैंसिल करवा दी और मुझे किडनैप करके इंडिया ले जा रहे हैं। वो बच्चे बहुत ही आराम से, हम डैड की शादी उस लड़की से नहीं होने देंगे। एमी, आप अभी लंदन में हो, आपके जाने से पहले ही आपकी डैड ने शादी कर ली तो मेरा क्या होगा? वो बच्चे, हम उन्हें तलाक दिलवा देंगे। एमी इस बात से और शॉक्ड हो जाती है और अपना खाना खत्म करके वो चुपचाप एक सीट पर बैठ जाती है क्योंकि उसका सर चक्र, चकरा रहा था इन बच्चों की खतरनाक बात सुन के। दूसरी तरफ एमी के डैड और जेम्स एमी को हर जगह ढूंढते हैं, पर एमी लंदन में थी ही नहीं जो उन्हें यहाँ मिलती। वो पुलिस की मदद लेते हैं पर उन्हें कहीं भी नजर नहीं आती।
दूसरी तरफ दिल्ली में एक बहुत बड़े बिजनेसमैन मिस्टर विहान की शादी का मंडप तैयार था। सभी शादी की तैयारी हो चुकी थी। एक आदमी आकर विहान से, सर बच्चे कहीं नहीं मिल रहे हैं। विहान गुस्से से, ढूंढो उनको और तैयार करके मंडप में ले आना, उनकी नई माँ से उनको मिलवाना भी है। ये बोलकर विहान जयमाला के लिए आ जाता है। सामने रिद्धि खड़ी थी, जिसे विहान कहीं ना कहीं पसंद भी करता था, इसीलिए उसने बच्चों से शादी के लिए हाँ कह दिया। वो उन्हें सरप्राइज देने के लिए यहाँ मंडप पर बुलवाया था, पर कहाँ थे बच्चे? क्या उन्हें अपनी माँ से मिलने की बाहर निकलना नहीं है? वो यही सब सोच रहा था, तभी पंडित जी ने जयमाला की रस्म शुरू करवाई। विहान ने सबके सामने रिद्धि को जयमाला पहनाई। रिद्धि ने भी विहान के गले में जयमाला डाल दी। पंडित जी जयमाला की रस्म पूरी हुई। अब आप फेरों की तैयारी करिए। और पंडित जी सारी रस्में धीरे धीरे पूरी करने लगे। पांच फेरे भी हो गए, तब वहीं एक कार सीधा मंडप तक आ गई। कार से दो बच्चे निकले और जोर से कहा, पंडित जी रोक दो ये शादी, हमें हमारी माँ मिल चुकी है। शादी में आए सभी लोगों ने चौंक गए। कार से एमी भी बाहर आती है। वो एक वेडिंग गाउन में थी, वो भी दुल्हन बनी हुई थी। ये देखकर सब और हैरान हो गए। तभी विहान अपना शादी का मंडप छोड़ वहां आता है। ये क्या मजाक है लवकुश? वो बच्चों का नाम लवकुश था। लव गुस्से से, मजाक आपने बनाकर रखा है हमारी फीलिंग्स का, हमें हमारी मोम चाहिए थी। एमी फर्नांडिस है, ये रही डीएनए रिपोर्ट। खुश एक फाइल विहान के सामने दिखाता है। लव कुश गुस्से से, आप दोनों ही अजीब हो, शादी भी करनी है तो एक ही दिन, वो भी अलग-अलग लोगों से, मोम को जेम्स अंकल और आपको रिद्धि आंटी से, तो हम आप लोगों ने पैदा क्यों किए? एमी उन बच्चों का दर्द फील कर सकती थी क्योंकि उसकी भी मोम नहीं थी। एमी प्यार से अपनी टूटी फूटी हिंदी में, देखो बच्चों, शादी किसी से भी नहीं की जाती है, उसके लिए दोनों के बीच प्यार जरूरी है, कृपया समझें। विहान गुस्से से, तुम लोग बहुत ज्यादा बोलने लगे हो। ये बोलकर वो जैसे ही बच्चे पर हाथ उठाने लगता है। एमी, ये पहली बार था जब विहान और एमी ने एक दूसरे को देखा। आपकी हिम्मत कैसे हुई इन बच्चों पर हाथ उठाने की? विहान भी गुस्से से, आप कौन हो बच्चों को बचाने वाली? ये मेरे बच्चे हैं, मैं इनका डैड हूँ। एमी भी, मैं भी इनकी मोम हूँ और ये मेरे भी बच्चे हैं। दोनों एक दूसरे को घूर रहे थे। तभी रिद्धि बीच में आई, यह क्या तमाशा हो रहा है विहान? आपने तो कहा था आपके सिर्फ बच्चे ही हैं, यहाँ तो आपकी बीवी भी आई है, वो भी दुल्हन बनी हुई है। देखिए आपके बच्चे भी इसी से मिलते हैं। विहान अब गौर से बच्चों को और एमी को देखता है।
तभी लव कुश साथ में, हम आप दोनों को एक महीने, महीना दे रहे हैं, अगर आपने और मोम ने अपने बीच की सारी प्रॉब्लम सॉल्व करके हमें एक पूरी फैमिली नहीं दी तो हम आप दोनों को छोड़ के हमेशा के लिए चले जाएंगे। ऐसे भी हम एमी और बर्दाश्त नहीं कर पाती और प्यार से कहती है, बेबी लुक, अगर आपको आपके डैड के साथ नहीं रहना तो आप मेरे साथ चलो, आपके नाना जी बहुत रिच हैं, आपको मैं कभी कोई काम नहीं होने दूंगी। आपकी माँ लंदन की राजकुमारी है और आप नहीं चाहते तो मैं कभी किसी से शादी भी नहीं करूंगी। मैं अभी जेम्स को मना कर देती हूँ। लव कुश खुश हो जाते हैं। एमी, हाँ मेरे बच्चे, आप मेरे बच्चे हो, मुझे शादी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आप खुश हैं? लव कुश दोनों हाँ में अपना सर हिलाते हैं और एमी के गले लग जाते हैं। आपको क्या विहान जाने देगा अपने बच्चों को? विहान क्या अपना प्यार कुर्बान कर देगा अपने बच्चों के लिए? जानने के लिए मेरी कहानी देसी डैड मोम फिरंगी को फॉलो करें आपकी दोस्त शिल्पा के साथ। आपको कामयाबी मिले। कल मिलते हैं दोस्तों, बाय बाय, टाटा।